हेलो बडी, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Teach To Each channel. चलिए शुरू करते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं Excel के concatenate फॉर्मूले का सबसे अलग यूज। देखिए, formula कभी चेंज नहीं होता, सिंटेक्स कभी चेंज नहीं होता, सिर्फ चेंज होता है तो उसको यूज करने का तरीका। तो एक अलग तरीके से यूज करेंगे और आप भी इस वीडियो को देखेंगे कि आशीष वाकई में ये वीडियो था अलग। सो बिना टाइम वेस्ट किए अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। Let's get started. तो जैसे कि आप यहाँ पे कुछ टेबल्स देख रहे हैं, सबसे पहले हम पहली टेबल की बात करते हैं। देखिए, मैं आपको क्वेश्चन समझा दूं, फिर हम यूज करेंगे concatenate फॉर्मूले का हम अलग यूज क्यों करने वाले हैं यहाँ पे। देखिए, ये कुछ है स्पेशल करेक्टर। अगर अब मैं आपको कहूं कि यहाँ पे मुझे स्पेशल करेक्टर सारे एक साथ मिल जाए तो आप क्या करेंगे? आप करेंगे equal to concatenate bracket open, आप ये सेलेक्ट करेंगे, कॉमा करेंगे, फिर दूसरा सेलेक्ट करेंगे, कॉमा, तीसरे को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा, चौथा कॉमा, पांचवा कॉमा, छठा, ब्रैकेट बंद और एंटर। आंसर मिल गया, कोई गलत बात नहीं। मगर हमने यहाँ पे किया क्या, हमने एक एक करके हर एक सेल को यहाँ पे पिक करा। यहाँ पे टोटल हमारे पास कैरेक्टर थे 6, हमने एक एक को यूज करा, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अब हम दूसरे टेबल की ओर चलते हैं। यहाँ पे मेरे पे अल्फाबेट्स हैं जो टोटल 26 है और अब मैं आपको कहता हूं कि आपको एक formula लगाना है और मुझे सारे के सारे अल्फाबेट्स एक बारी में एक साथ मिल जाएं और हर के बीच में स्पेस होगा। तो ये वाली ट्रिक मैं आपको सिखाता हूं, तो चलिए ध्यान से देखिएगा। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको ए को एज it is यहां पे लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आप करेंगे इक्वल टू concatenate, ओके। इसके बाद देखिए टेक्स्ट वन में आप सिलेक्ट करेंगे ऊपर वाला जो हमने ए लिखा था, ओके। हमने E2 select कर लिया यहाँ पे, कॉमा, फिर हमने देना है स्पेस, तो स्पेस के लिए हम डबल कोट देते हैं, फिर स्पेस देते हैं, फिर डबल कोट, क्योंकि जब हम किसी टेक्स्ट को यूज करते हैं तो उसके लिए हमें देना पड़ता है डबल कोट और स्पेस एक टेक्स्ट है, ओके, कॉमा। उसके बाद तो देखिए, उसके बाद साइड में जो हमारा बी जिसे हमें ज्वाइन कराना है उसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। पहले हमने E2 select करा, फिर हमने D3 select करा, ओके, ब्रैकेट बंद और एंटर। अब देखिए हम पे A और B आ गया। अब इसको ही अगर मैं कॉपी करूं नीचे तो देखिए हम पे A B, देखिए हम पे A B C आ जाएगा, ये देखिए। और अब मैं इसे कॉपी करता हूं और नीचे जाता हूं और पूरा पेस्ट करता हूं। अब लास्ट में आप देखेंगे कि आपके पास जो आंसर आया है वो पूरा A B C D से लेकर टोटल Z तक आ गया है। यानी कि अब आप इसे कॉपी करें और राइट क्लिक करके इसे अगर आप वैल्यूज में कन्वर्ट कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे आंसर। तो देखिए यहाँ पे आपको A B C D पूरा Z तक मिल गया है।
तो इस छोटी सी ट्रिक से आपको एक बारी में आपका पूरा जितना भी डेटा है वो एक ही सेल में मिल जाएगा सिर्फ एक फॉर्मूले से। ओके, तो एक बार मैं आपको यहाँ पे एम्प्लॉयज़ में भी दिखाता हूँ। अब एम्प्लॉयज़ आईडी में हमें क्या करना है, देखिए ये वाला जो थर्ड टेबल है ये मैंने क्यों बनाया है। मैं जब एसक्यूएल में काम करता हूँ तो कई बार होता है कि हमें एम्प्लॉय आईडी के साथ डेटा निकालना होता है, तो उसमें हम बहुत सारी ईमेल आईडी को क्या करते हैं, एक साथ लिखते हैं। तो उसमें हमें चाहिए होता है कि हर एम्प्लॉय आईडी एक सिंगल कोट में हो। तो जब सिंगल कोट होता है तो वो हर में होना चाहिए। तो वहां पे हम हर बार यही यूज करते हैं कि concatenate से सबको ऐड कराते हैं और हर वैल्यू के आगे और पीछे हम उसमें एक सिंगल कोट देते हैं। ओके, तो वो कैसे होता है, आप इसको यहाँ पे लिख लीजिए और एक सिंगल कोट यहाँ पे लगा दीजिए। ओके, तो ये मैंने लगा दिया। अब हम सेम यूज करेंगे जैसे हमने पहले formula यूज करा था। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे इक्वल टू concatenate और हम ये सिलेक्ट कर लेते हैं ऊपर वाला। उसके बाद हम सिलेक्ट करते हैं कॉमा, उसके बाद हम यहाँ पे डबल कोट देंगे, एक कॉमा देंगे, फिर एक देंगे डबल कोट कॉमा और फिर ये सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद भी हमें एक सिंगल कोट देना है, तो double quote single quote double quote और ब्रैकेट बंद और एंटर। तो देखिए दोनों के आगे और पीछे एक सिंगल कोट आ गया है और कॉमा भी आ गया है। अब मैं इसे कॉपी पेस्ट कर देता हूं नीचे तक। तो देखिए इसको मैं पूरा दिखाता हूं आपको। तो एक अच्छी खासी टेबल, और अब देखिए जो लास्ट में मिला उसे आप ऑल TSV करके एक वैल्यू में कन्वर्ट कर दे, तो ये आपकी वैल्यू बन गई है। तो सिर्फ और सिर्फ एक concatenate फॉर्मूले को हम किस किस तरीके से यूज कर सकते हैं, और इसका एसक्यूएल में भी इतना ज्यादा यूज होता है जिससे कि हमें डेटा निकालने में आसानी होती है। तो आप इसको देखें, सीख। तो आज की वीडियो हमारी यहीं पे खत्म। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक एंड कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो चाहिए अपनी ईमेल आईडी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए stay tuned with me, bye, take care, अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का भी।